GI student, dummy candidate, नाम सुना कभी? dummy, dummy मतलब duplicate, candidate, candidate मतलब परतियासी, जो की exam देने जाना था, यानि की यहाँ पर बात करने जा रहे हैं, dummy candidate की, essay candidate जो किसी NIS के 10 या 12 के student के बदले में exam देने जाते हैं, और आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कुछ एजेंट्स के इस तरगे के जाल में फज जाते हैं और फिर उसके बाद क्या-क्या पढ़नाम उनको भुगतने पड़ते हैं तो आज के इस पूरे वीडियो में लोग बात करेंगे इसी बारे में कि कौन होते हैं और अगर आपका एक्जाम दे रेता है तो इसके बाद में पढ़नाम क्या-क्या हो सब्सक्राइब स्टार्ट करते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूं दिपक सिंग्व साही और मैं हूं एक्सपर्ट सबसे पहले तो मैं आपको बता दू इसी तरिकी के वीडियो थी जो हमने लॉज करें थी दो महीने पहले जिसमें बताया गया था कि कैसे आप एड़िजनल मांक्षे प्राप् पृषिय करूँगा कि इस वीडियो को अभी जो हैं एग लाग व्यूस होने वाले हैं और जिसमें कि 5000 से उपर Likes आए हैं और साथ-साथ में पांक्सो से उपर कि आपको इग्जाम किसी और से दिलवा देंगे आपको सिर्फ हमें पैसे देने हैं और आप उने पैसे देते हैं और उसके बाद वो एक dummy candidate create करते हैं dummy candidate यानि कि अगर आप male ID है तो फिर वो एक male candidate create करते है या फिर आप अगर आप female candidate है तो एक female candidate वो create करते हैं जो आपके स्टन पर exam देने जाते हैं अब आप बोलिए कैसे possible है क्योंकि eye card है, अधार card है, photo लगा है scanner है, camera है, film यह सब बहुत मुस्किल है बहुत ही मुस्किल है लेकिन कुछ ऐसे agent है जो किसी तरीके से इसकी भी तयारी कर लेते हैं सबसे पहले देखें, मैं उन students को आगा करना चाहता हूँ जो students यह बोलते हैं कि हमारे को तो exam देने की ज़रूत यह नहीं है हमने सिर्फ examination form भर दिया है admission ले लिया, अब हमारी जगा कोई और exam देने जाएगा और हमको तो अपनी जो है और इतर पास माक्षे मिल जाएगी लेकिन ऐसे students को मैं बताऊं कि अगर इस प्रक्रिया में कहीं पर अगर जो भी कारवाई होती है और वो कारवाई हो गई तो उसका क्या-क्या बुक्तान आपको कटना पड़ेगा सबसे पहले तो देखिए होता ऐसा है कि अगर आपको एजेंट यह पूर रहा है कि आपको exam देने नहीं जाना है तो वो आपके बते किसी और को एक्जाम देने वहां बेशता है और जब वहां एक्जाम देने बेशता है और धुक्वार ना करें अगर वहां पर कोई एनायस की फ्रैंक्स आ गए और वहां पर उस केंडिडेट्स को पकड़ लिया गया कि जो कि आपके अस्तान पर exam दे रहा था तो यह मत सोचिएगा कि इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है सबसे पहले आपकी ID निकाली जाएगी सबसे पहले आपका दूसरा केंडिडेट दिया है और पूरी चानमीन होने पर अगर कहीं पर भी आप भी गुनागार नजर आते हैं तो आपको भी उतनी ही सजया मिलती है जो सजया उस exam देने वाले को मिल रही है और साथ-साथ में जिस agent ने ऐसा कोई कारे करा है जहां पर duplicate को या i-card बनाकर य ios इतना strict हो चुका है कि बहुत ही तरीके से exam लिया जाते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से check-in करने जाती है कि नहीं इस तरीके का कोई भी dummy candidate अंदर ना आ जाए उसके लिए बहुत अच्छे तरीके से स्कूलों को study center को निर्देश दिया होते हैं कि इस तरीके से वो करे और इसके बावजूद भी अगर कुछ study center इस सब कार्रवाई में involved हैं तो कभी न कभी वो जो है पकड़े जाते हैं और इसके बाद उस study center को भी seat कर दिया जाता है और ऐसे में सिर्फ घाटा एक ही जने का होता है वो candidate जिस candidate ने अपनी जगा तुसरे बंदे को exam देने के नगई पर बहुत सारा पैसा दे दिया और दूसरा एक illegal काम को किया है जो कि उसके द्वारा किया गया है और जिसका प्रेंडाम उसको बुगत नबड़े